Hello everyone, welcome to our YouTube preparation channel. और दोस्तों, मैं रुबेल और मैं आज आप सबके सामने B.Ed entrance Assam university silchar 2024 के लिए मॉक टेस्ट लेके आया हूँ, current issues and trends in education के ऊपर। सो आप लोग पूरा वीडियो एंड तक देखना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। और देखो, online classes शुरू हो गया for B.Ed entrance assam university silchar 2024 के लिए। सो आप लोग ज्वाइन कर लो Rubel Sir Academy। ज्वाइन करने के लिए आपको monthly fees only 200 rupees पे करना होगा थ्रू upi यानी फोनपे, जीपे या पेटीएम से 9101467653 इस नंबर पे पे करके इसका screenshot मेरे watsapp नंबर पे भेज देना। मेरा watsapp नंबर है 9101467653। और देखो, कल, आ, फुल स्केल मॉक टेस्ट होगा, आप लोग ज्वाइन कर लो Rubel Sir Academy आज ही। सो शुरू करते हैं आज का जो पहला क्वेश्चन यानी question number 1, India's first, uh, defence university is in the state of. India का जो फर्स्ट कह सकते हैं डिफेंस यूनिवर्सिटी कौन से स्टेट पे है? Option are Punjab, Haryana, Uttar Pradesh <clears throat> sorry या आंध्र प्रदेश। इसका जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन बी यानी हरियाणा, ये याद रखना। Question number 2, the government establish the university grant commission by the by an act of parliament in the year. So कौन से साल में कह सकते हैं गवर्नमेंट ने एस्टेब्लिश किया था यूजीसी यानी university grant commission by an act of the parliament? Option are 1950, 1956 या 1961 या ऑप्शन डी 1967। सो इसका जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन बी यानी 1956। Question number 3, uh, national, the national knowledge commission is headed by. जो नेशनल नॉलेज कमीशन वो किसने हेड किया था? Option are Azim Premji, uh, Sam Pitroda, uh, Amartya Sen या option D D S Kothari. So इसका राइट आंसर होगा देखो ऑप्शन बी यानी सैम पित्रोदा, ये याद रखना। Question number 4, the first open university in India was set up in the state of. So देखो कौन से मतलब कह सकते हैं जगह पे, आ, कौन से स्टेट के, आ, मतलब कौन से जगह पे कह सकते हैं फर्स्ट ओपन यूनिवर्सिटी हुआ। आ, ऑप्शन आर कोलकाता, चेन्नई, हैदराबाद या नन ऑफ द अबव। इसका राइट आंसर होगा देखो ऑप्शन सी यानी हैदराबाद, ये याद रखना। Question number 5, which statement is not correct about the national educational day of India. जो नेशनल एजुकेशन डे कह सकते हैं, आ, इंडिया का, उस कौन सा मतलब करेक्ट है, सॉरी इनकरेक्ट है, इज नॉट करेक्ट इधर दिया हुआ है, आप लोग अच्छे से देखना क्वेश्चन को। Option sir it is being celebrated since 2008, ये मतलब कह सकते हैं सेलिब्रेट हो रहा है सिंस और 2008 से। Number B, it is celebrated on fifth September every year, ये गलत है। So option B is the correct answer. बाकी देख लो ऑप्शन सी जो है it is celebrated on 11 November every year, ये सही है। Number D, it is celebrated in the memory of the India first जो यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन या यूनियन मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन जो डॉक्टर अबुल कलाम आज़ाद के, आज़ाद जी के मतलब कह सकते हैं अब मेमोरी पे ये मनाया जाता है। सो राइट आंसर होगा देखो ऑप्शन बी यानी it is celebrated on fifth September every year, ये गलत है। Question number 6, in which country the first open university was establish in the world. So world पे मतलब कह सकते हैं कौन से कंट्री पे फर्स्ट ओपन यूनिवर्सिटी एस्टेब्लिश किया गया था? Option are UK, USA, India and Australia.
कौन सा राइट आंसर होगा? इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए यानी यूके, यूनाइटेड किंगडम। सो आज के लिए इतना ही। Thank you so much. आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और online class ज्वाइन कर लो फुल स्केल मॉक टेस्ट के लिए। Thank you so much.